Hello student, I am Nihal Yadav from Maharajganj. Diploma semester exam को बेहतर बनाने के लिए मैंने समय के अनुसार आपके कोर्स को शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
हेलो दोस्तों, मैं हूं निहाल यादव और स्वागत करता हूं सभी का GPL academy के इस यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम लोग डिप्लोमा फर्स्ट सेमेस्टर में MIM subject यानी कि measuring instrument and measurement subject का पार्ट थ्री पढ़ने वाले हैं। इसके पहले मैंने पार्ट वन में आपको बताया था importance of MIM in chemical industry. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सॉरी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहां से आपको पाँच नंबर में हर एक साथ MIM के पेपर में देखने को मिलता है। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यही रहता है कि importance of MIM in chemical industry के बारे में आपको बताना रहता है, जिसमें मैंने आपको छः से सात टॉपिक बताया था, आप अच्छे से पढ़ लेना। पार्ट वन मैंने बताया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे Primary Instrument क्या होता है और Secondary Instrument क्या होता है, instrument के बारे में पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने आपको बता दिया था कि instrument दो प्रकार का होता है, Primary Instrument, Secondary Instrument. तो आज हम उसके पूरे उसके बारे में पढ़ेंगे कि क्या होता है Primary Instrument, क्या होता है Secondary Instrument. चलिए स्टूडेंट, इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं, बट उससे पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो स्टूडेंट चलो हम जानते हैं Primary Instrument क्या होता है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे Primary Instrument होता क्या है। क्या जानेंगे स्टूडेंट, Primary Instrument क्या जानेंगे, यानी प्राथमिक यंत्र के बारे में जानेंगे कि इसका Primary यंत्र होता क्या है स्टूडेंट, यानी Primary Instrument क्या होता है। ये मापन क्या, ये मापन यंत्र मापी जाने वाली राशि यंत्र को उनके स्थिरांक तथा उनके निरपेक्ष के पदों में प्रदर्शित करता है। कहने का मतलब क्या है, ये, ये क्या करता है, जो प्राथमिक instrument क्या होता है, ये क्या करता है, ये मापन यंत्र मापी जाने वाली राशि को यंत्र को उनके स्थिरांकों तथा उनके निरपेक्ष यानी कांस्टेंट, क्या constant of instrument and their different क्या होता है कि पदों में ये प्रदर्शित करता है। इसमें क्या होता है स्टूडेंट, जो कैलिब्रेशन होता है, आगे देखते हैं, आगे लिखा है इसमें इन यंत्रों को किसी भी कैलिब्रेशन की आवश्यकता नहीं होती। इसमें क्या होता है, इसमें कैलिब्रेशन होता ही नहीं है, यानी कि इन यंत्रों को किसी भी कैलिब्रेशन की आवश्यकता नहीं होती है। इनका प्रयोग सामान्य रूप से प्रयोगशाला में ना करके स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है। जी हाँ स्टूडेंट, जो प्राथमिक instrument होते हैं, जो प्राथमिक instrument होता है ना स्टूडेंट, इनका प्रयोग क्या कहता है, इनका प्रयोगशाला में प्रयोग नहीं किया जाता है, इनका डायरेक्ट instrument क्या कहता है, स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है। यानी कि इन यंत्रों को किसी भी कैलिब्रेशन की आवश्यकता नहीं होती है। आप यहाँ से समझो, यहाँ से आप लोग समझो कि जो ये यंत्र होते हैं ना स्टूडेंट, इन यंत्रों को क्या कहता है, कैलिब्रेशन की कोई आवश्यकता नहीं, आवश्यकता नहीं होती है। इनका प्रयोग प्रयोगशाला में क्या, प्रयोगशाला में ना करके क्या, प्रयोगशाला में ना करके स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है। किसमें किया जाता है स्टूडेंट, प्रयोगशाला में नहीं किया जाता, इनका स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है, यानी कि अच्छी अच्छी क्वालिटी में इनका मापन किया जाता है। स्टूडेंट ये इसके एग्जाम्पल क्या होते हैं, एजेंट गैल्वेनोमीटर होता है, ठीक है स्टूडेंट, एब्सोल्यूट इलेक्ट्रोमीटर होता है।
स्टूडेंट नहीं जानते हैं Secondary Instrument क्या होता है, द्वितीयक यंत्र होता क्या है, यानी कि द्वितीयक यंत्र कहते हैं किसे, क्या होता है, यह यह डायरेक्ट रीडिंग मापन यंत्र होते हैं, या जी हाँ स्टूडेंट, ये डायरेक्ट रीडिंग मापन यंत्र होते हैं। इनका कैलिब्रेशन Primary यंत्रों से तुलना करके किया जाता है। जो Primary Instrument होते हैं, जो Primary Instrument Instrument होते हैं ना स्टूडेंट, उनसे इनका कैलिब्रेशन क्या कहता है, कैलिब्रेशन Primary यंत्रों से तुलना करके किया जाता है। इनका प्रयोग क्या जाता है, सामान्यतः प्रयोगशाला में किया जाता है। जी हाँ स्टूडेंट, जो Primary Instrument होता है उनका स्टैंडर्ड मापन में किया जाता है प्रयोग, और जो Secondary Instrument होते हैं इनका प्रयोग हम लोग प्रयोगशाला में करते हैं। इसमें क्या होता है, अमीटर आता है, वोल्ट मीटर आता है, वाट मीटर आता है, आदि होते हैं। अब बता दें स्टूडेंट, पुनः जो जो इंडस्ट्रियल Instrument आते हैं, बहुत सारे इंडस्ट्री में Instrument प्रयोग किए जाते हैं, उन क्या कहता है, पुनः इन इंडस्ट्रियल Instrument को निम्न वर्गों में बांटा गया। तो पहला इसमें वो आता है सेल्फ ऑपरेटेड Instrument और दूसरा आता है आपको आपका पावर ऑपरेटेड Instrument. आगे हम जानेंगे सेल्फ ऑपरेटेड Instrument क्या होता है और पावर ऑपरेटेड Instrument क्या होता है। बट उससे पहले आपको हम छोटा सा नॉलेज दे दें, अपने बारे में बता दें। तो मेरा नाम है निहाल और मैं आपको डिप्लोमा का ऑल सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, जैसे फिजिक्स हुआ, केमिस्ट्री हुआ और मैथ और MIM भी पढ़ा रहा हूँ। तो स्टूडेंट आपको अधिक जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सअप से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है मेरा nine three six nine one eight three five zero seven. अधिक जानकारी के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट अब जानते हैं हम लोग सेल्फ ऑपरेटेड Instrument क्या होता है और पावर ऑपरेटेड Instrument क्या होता है। तो स्टूडेंट सेल्फ ऑपरेटेड Instrument क्या होता है, ऐसे यंत्र जिनको चलाने के लिए किसी बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि किसी एक्सटर्नल जो जो सोर्सेस होते हैं, जो एनर्जी सोर्सेस होते हैं, उनकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। यानी कि ऐसे यंत्र जिनको चलाने के लिए किसी बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें क्या कहते हैं, सेल्फ ऑपरेटेड Instrument कहते हैं। जैसे थर्मामीटर में मरकरी के एक्सपेंशन के द्वारा रीडिंग माप की जाती है। जी हाँ स्टूडेंट, स्टूडेंट अपने बारे में थोड़ा सा और बता दूं तो मैं एक Chemical Engineer का स्टूडेंट हूँ। जी हाँ दोस्त, मेरा नाम है निहाल यादव और मैं एक Chemical Engineer सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। जी हाँ स्टूडेंट, इस बार मेरा सेकेंड ईयर है। आगे हम जानते हैं कि पावर ऑपरेटेड Instrument क्या होता है। इसमें देखो, इसमें आप जानते हैं हम लोग पावर ऑपरेटेड Instrument क्या होता है। फिर हम जानेंगे मेजरिंग Instrument यानी मापन यंत्र के और जो टाइप होते हैं उनके बारे में। देखो स्टूडेंट, जो पावर ऑपरेटेड Instrument होता है इसको कहते क्या है, इसमें क्या क्या होते हैं, पावर ऑपरेटेड Instrument होता क्या है, इसके बारे में बताता हूँ। तो ऐसे यंत्र जिनको ऑपरेट करने के लिए बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता होती है, यानी जो एक्सटर्नल सोर्सेज होते हैं, जो ऊर्जा सोर्सेज सोर्स होते हैं, जो एनर्जी सोर्स होते हैं, जो बाहरी स्रोत होते हैं, उनकी इसमें क्या होती है, आवश्यकता पड़ती है। यानी सेल्फ ऑपरेटेड Instrument में बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और, और जो ऑपरेटेड, जो पावर ऑपरेटेड Instrument होते हैं इसमें क्या होता है, बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता पड़ती है। इसमें यही अंतर होता है कि जो इसमें यही अंतर होता है, जो पावर ऑपरेटेड Instrument होते हैं इनमें क्या होती है, आवश्यकता पड़ती है। जी हाँ दोस्त, आवश्यकता इसमें क्या पड़ती है, आवश्यकता पड़ती है। लेकिन जो सेल्फ ऑपरेटेड Instrument होते हैं क्या, लेकिन लेकिन जो दो दोस्त सेल्फ ऑपरेटेड Instrument होते हैं इसमें बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बस यही अंतर होता है कि पावर ऑपरेटेड Instrument में बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता पड़ती है और जो जो सेल्फ ऑपरेटेड Instrument होते हैं उसमें बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आई होप कि आपको self operated instrument, power operated instrument, primary instrument, secondary instrument के बारे में सब कुछ नॉलेज मिल गया होगा। आगे हम लोग पढ़ेंगे स्टूडेंट मेजरिंग Instrument. क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट? मेजरिंग Instrument के बारे में पढ़ेंगे, जो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानकारी लेंगे। तो आई होप हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं स्टूडेंट नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।